युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और विधायक अभिमन्यु पूनिया ने आज जयपुर में विधायक आवास पर आयोजित प्रेस वार्ता में प्रदेश और देश के कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा की है। इस प्रेस वार्ता का मुख्य विषय NEET परीक्षा में धांधली का मामला रहा। अभिमन्यु ने कहा कि एक बार फिर NTA द्वारा आयोजित परीक्षाओं में धांधली के खिलाफ युवा कांग्रेस सड़क से संसद तक लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है। 27 जून को युवा कांग्रेस देश भर में युवाओं के साथ हो रहे अन्याय के खिलाफ संसद का घेराव करेगी और केंद्र सरकार को घेरने का काम करेगी। उन्होंने यह भी बताया कि राजस्थान से हजारों युवा दिल्ली जाकर विरोध प्रदर्शन में शामिल होंगे। पूनिया ने केंद्र की NTA सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के युवाओं के साथ छलावा कर रहे हैं और उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। इसके साथ ही अभिमन्यु पूनिया ने राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा थर्ड ग्रेड भर्ती में 50% महिलाओं को आरक्षण देने की घोषणा पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि राजस्थान सरकार को इस फैसले को सबसे पहले अपने मंत्रिमंडल में लागू करना चाहिए और मंत्रिमंडल में 50% की जगह 33% महिलाओं के आधार पर मंत्री बनाने चाहिए। उन्होंने भाजपा पर भी आरोप लगाया कि वह केवल झूठी घोषणाओं के आधार पर महिलाओं और जनता को गुमराह कर रही है। केंद्र सरकार में बेहतर मंत्रियों के शपथ लेने के बावजूद 33% महिला आरक्षण की धज्जियां उड़ाते हुए केवल सात महिला मंत्रियों को शामिल किया गया है।
जिस प्रकार से नौजवानों के साथ खिलवाड़ किया गया, उसको लेकर हमारा 27 तारीख को संसद घेराव का कार्यक्रम है। श्रीनिवास जी के नेतृत्व में, अलावरू जी के नेतृत्व में हम सब लोग Youth Congress के पदाधिकारी राजस्थान से सात से आठ हजार की संख्या में नौजवान साथी भाग लेंगे और धर्मेंद्र प्रधान जी से इस्तीफा, देश की सरकार से जवाब, NEET के पेपर को रद्द करना, इसको लेकर हम जवाब मांगे मांगेंगे। और एक आप डायरेक्टर पर हटाकर लिपापोती करना कहीं उचित नहीं है। आप इसमें कौन बड़े से बड़ा मगरमच्छ है उसको पकड़ो, जेल में डालो इस पर। और नौजवान साथियों के साथ जो युवा साथियों को एक सरकार के प्रति अविश्वास उत्पन्न हुआ है, नौजवान साथियों के साथ खिलवाड़ हुआ है, आप उनको संतुष्टिपूर्वक उनको जवाब मिलना चाहिए, उनको कहीं ना कहीं रियायत मिलनी चाहिए, तब जाकर उन ये लड़ाई हमारी खत्म होगी और लगातार हम देश के अंदर इसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। जिस प्रकार हमारी जिम्मेदारी है जनता की मांग को उठाना और नौजवान साथी जिसके साथ सरकार के अंदर कहीं ना कहीं उसको अविश्वास सरकार से उत्पन्न हुआ है, उसकी लड़ाई को मजबूती से लड़ना जमीन पर, और वो हम कर रहे हैं। बाकी काम सरकार को करना है, लेकिन हम जब तक सरकार को झुकाएंगे नहीं, Youth Congress का कार्यकर्ता हो, कांग्रेस का हो, एनएसयूआई का हो, घर पे नहीं बैठेगा, मजबूती से सड़क पर हम लड़ाई लड़ेंगे।